नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो कल यानी 15 जून के दिन यूजीसी नेट का एग्ज़ाम है पॉलिटिकल साइंस का, और आप में से बहुत सारे लोग UGC NET Political Science में अपीयर हो रहे होंगे। मैं खुद अपने आप को यूजीसी नेट में बहुत बार प्रूव कर चुका हूँ। मैंने जनरल कैटेगरी से 99.6 परसेंटाइल के साथ एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है। मैं कोचिंग भी अभी करा रहा हूँ यूजीसी नेट का, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं उस अभी कोर्स में, दिसंबर साइकिल के लिए कोर्स है, इसी वर्ष से मैंने शुरू किया है। दिसंबर साइकिल के लिए मैंने रिसेंटली 99.6 परसेंटाइल लाकर मैंने उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया था। सबसे पहली बात, जो ठीक ढंग से पढ़ के जा रहे हैं कल के पेपर में, जिनकी तैयारी तगड़ी है उनको ऑल the best, और जिनकी तैयारी ठीक नहीं है आप जाकर एक्सपीरियंस ले सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि पैटर्न कैसा होता है, और उसके बाद आप कहीं कोचिंग क्लासेस कर सकते हैं, और कोचिंग क्लासेस करने के बाद आप दिसंबर वाले साइकिल में आप जाकर यूजीसी नेट को क्रैक कर सकते हैं। देखिए, दो तीन चीज़ मैं बहुत फ्रैंकली आप लोगों से बोलना चाहूँगा। यूजीसी नेट जो है ना, ये बहुत अंडररेटेड एग्जामिनेशन है। जितना महत्व बाकी गवर्नमेंट जॉब्स को दिया जाता है उतना महत्व असिस्टेंट प्रोफेसर को इंडिया में नहीं दिया जाता, जबकि असिस्टेंट प्रोफेसर में बहुत ज़्यादा स्कोप है। तो ये बहुत ज़्यादा अंडररेटेड एग्जाम है as compare to SSC CGL. और मैं रेलवे की बात करूँ, बैंकिंग की बात करूँ, तो this is most underrated examination according to me, जहाँ आपका करियर जो है बेहतर तरीके से बन सकता है। दूसरा बात मैं ये कहूँगा कि यूजीसी नेट क्वालिफाई करना, मैं नेट की बात कर रहा हूँ, नेट क्वालिफाई करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। नेट आप आराम से ठीक ठाक ढंग से एक टीचर के गाइड में प्रिपरेशन करके आप नेट क्वालिफाई कर सकते हैं, अगर आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी या जनरल कैटेगरी से हैं तो भी। अगर हम जेआरएफ की बात करें तो जेआरएफ टफ है, नो डाउट अबाउट that. एक जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए या फिर एक ईडब्ल्यूएस या फिर एक ओबीसी कैंडिडेट के लिए मुश्किल होता है जेआरएफ क्रैक करना। आपको लगभग 100 क्वेश्चन सॉल्व करना, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपको 108, 109 क्वेश्चन 150 में सॉल्व करने होंगे, और 108, 109 क्वेश्चन 150 क्वेश्चन में से सॉल्व करना बहुत बड़ी बात होती है, बहुत ही बड़ी बात होती है, आसानी से नहीं होता। और इसीलिए अगर आप एक जनरल कैटेगरी से हैं तो जेआरएफ में लक फैक्टर भी एक आपका रोल प्ले करता है कि आपके तुक्के कितने सही हुए, इसका भी एक अहम रोल है। उस लक फैक्टर को हम लोग डिनाई नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत कम मार्जिन होता है, एक एक क्वेश्चन से नेट और जेआरएफ का फासला होता है। अभी इतना टफ एग्जाम बना दिया है पिछले बार से, मैंने ये मार्च में जो हुआ था वो वाला सेशन दिया है, मैं बैठते रहता हूँ एग्जाम में, उसमें मैंने 99.6 परसेंटाइल लाए हैं। तो जो पहले आज के छः साल सात साल पहले का पैटर्न था, अभी जो रिसेंट पैटर्न है, इसमें बहुत आपका बड़ा बदलाव देखने को मिलता है।
अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपके लिए विश्वास मानिए जेआरएफ भी क्रैक करना बहुत आसान है। अगर आपसे क्रैक नहीं हो पा रहा है इसका मतलब आपने पढ़ाई ठीक से नहीं किया है, और हम इसमें और कुछ नहीं बोल सकते, आपने पढ़ाई नहीं ठीक से किया, आप पढ़िए ठीक से, आपका हो जाएगा। अब जहां तक कल का एग्जाम है, कल के एग्जाम के लिए कुछ टिप्स और ट्रिक्स हम लोग क्या देख सकते हैं। देखिए, अगर आपने प्रिपरेशन नहीं किया है तो फिर तो जाकर ऐसे एग्जाम दीजिए, इंजॉय कीजिए एग्जाम को। अगर आपने प्रिपरेशन कर रखा है और उधर से एग्जाम देकर आएंगे तो मेरे UGC NET JRF के कोर्स में इनरोल करना मत भूलिएगा पॉलिटिकल साइंस के लिए, जो कि दिसंबर सेशन के लिए हो रहा है। मुझे पता है क्योंकि चार दिन पहले मुझे आकर कहते हैं सर सर मेरा नेट का एग्जाम है, नेट का एग्जाम। तो चार दिन में नेट का तैयारी होता है। नेट इक्वली टफ एग्जाम है, छः महीने का टाइम लगता है नेट का तैयारी करने में। मैं जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में था तो मैंने बहुत अपने आप को रगड़ा है, लाइब्रेरी में बैठ के नोट्स बनाए हैं, तैयारी किया है, तो उसके बाद एग्जाम क्रैक होता है। ऐसे थोड़ी है कि मतलब आप किसी का मॉक टेस्ट दे दीजिएगा तो क्रैक हो जाएगा, किसी के नोट्स से क्रैक हो जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो नहीं हो पाएगा। अगर आपका कैटेगरी थोड़ा कम कट ऑफ जाता है तो हो सकता है, मे बी ये बात है। तो और जहां तक मॉक सॉल्व करने की बात है, मॉक वो सॉल्व करता है जिसने बहुत बेहतर तरीके से पढ़ रखा है, तो वो मेरा मॉक करेगा, वो दो तीन और जो पॉलिटिकल साइंस के टीचर्स हैं उनका मॉक करेगा। प्रैक्टिस पर्पस के लिए मेरे भी स्टूडेंट किसी और का भी मॉक ले सकते हैं। कल के लिए चलिए टिप्स पर हम लोग आ जाते हैं। कल आप क्या करेंगे? अगर आपने बेहतर तरीके से प्रिपरेशन किया है, आप सेक्शन ए को टाइम देंगे। जो पेपर नंबर वन है, पेपर नंबर वन में आप लीनियंट नहीं होंगे, आप डेटा इंटरप्रिटेशन में समय लगाएंगे। अगर आपका मैथ्स थोड़ा भी ठीक है, डेटा इंटरप्रिटेशन को आप आधा घंटा दे दें। डेटा इंटरप्रिटेशन को अगर आधा घंटा आप देते हैं और आप पांच नंबर वहां से स्कोर कर लेते हैं तो ये बहुत अच्छा होगा आपके लिए। तो डेटा इंटरप्रिटेशन में तुक्का ना लगाएं, डेटा इंटरप्रिटेशन में प्रॉपर पेन कॉपी के साथ सॉल्व करें, रफ शीट मांग मांग कर जो एग्जामिनर होगा उससे, वहां से आप पांच नंबर निकाल सकते हैं। एक चीज और मैं लिख कर दे दे रहा हूँ, जो टीचिंग एप्टीट्यूड और रिसर्च एप्टीट्यूड आपको पढ़ाकर ऑनलाइन जो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और जो लॉजिकल इंडियन लॉजिक पढ़ाया जाता है, ये सब बेवकूफ़ बनाने का धंधा है अपना यूट्यूब चैनल चमकाने का। क्योंकि आप इंडियन लॉजिक की बात कीजिए, आप रिसर्च एप्टीट्यूड टीचिंग एप्टीट्यूड की बात कीजिए, यूजीसी नेट में ऐसा क्वेश्चन आने वाला है, एनटीए ऐसा क्वेश्चन देने वाला है कि आप बहुत बड़े महारथी भी हैं, टीचर भी हैं, तो आपसे नहीं सॉल्व होगा। आप लिख के रख लीजिए, उसमें तुक्का ही लगना है, तुक्का लगाने का काम होता है। मैंने भी शुरू में बड़ा एफर्ट किया था उस चैप्टर के लिए, कभी कुछ आता ही नहीं है। तो रिसर्च एप्टीट्यूड और टीचिंग एप्टीट्यूड में आप समय मत बर्बाद कीजिए। वो जो डेमो लेक्चर होता है ना, बाईजूस वाले अपलोड करते हैं कि देखो देखो ये डेमो दे रहे हैं हम, एक घंटे का क्रैश कोर्स है, बाकी तुम कोर्स ज्वाइन करके पेपर वन का तैयारी करो। भाई उतने का ही जरूरत रहता है, उतना ही तुम पढ़ो, उससे ज्यादा पढ़ने का जरूरत नहीं है। अगर वो लोग कह रहे हैं कि आकर मेरा कोर्स ज्वाइन करो तो दस हजार रुपए लेते हैं छह महीना का, बेवकूफ बनाते हैं। कोर्स में जो भी पढ़ाएंगे इरिलेवेंट चीजें हैं, और उसमें जो बंदा मैथ्स और जो रीजनिंग पढ़ाता है उससे सौ गुना बेटर मैं पढ़ा सकता हूँ। मैथ्स और रीजनिंग की मैं बात कर रहा हूँ, पॉलिटिकल साइंस तो खैर मेरा डोमेन सब्जेक्ट है ही। जहां तक पेपर वन की बात है तो कहाँ कहाँ हम लोग अच्छा कर सकते हैं, तो डेटा इंटरप्रिटेशन में पाँच क्वेश्चन अच्छा कर सकते हैं। Research aptitude, teaching aptitude, Indian logic किस्मत के हाथ में है, हमारे हाथ में नहीं है कितने तुक्के लगते हैं, या तुक्का लगाने का भी तरीका होता है। आप जब यूजीसी नेट का एग्जाम दीजिएगा तो ऊपर में आपको क्वेश्चन चेंज करने का ऑप्शन दिखता है, आप हिंदी भी कर सकते हैं, इंग्लिश भी कर सकते हैं। तो एक ऑप्शन बस पकड़ में आ जाएगा ना तो वो क्वेश्चन सही बन जाएगा रिसर्च और टीचिंग एप्टीट्यूड का। तो आप एक बार हिंदी में पढ़ें, एक बार इंग्लिश में पढ़ें, मे बी हो सकता है आपको हिंदी में कुछ समझ में आए, मे बी इंग्लिश में समझ में आए। थोड़ा समय दें क्वेश्चन को, ऐसा नहीं कि तुक्का लगा रहे हैं तो बस मार मार के मार मार के निकल गए, नहीं, क्वेश्चन को समय दीजिए, दो मिनट तीन मिनट देखिए उसको, ओके। और पेपर टू जो आपका पॉलिटिकल साइंस है उसमें इतना जरूर कमांड होना चाहिए कि आप सेवेंटी फाइव क्वेश्चन तक कर लें, कम से कम तो सत्तर क्वेश्चन आपसे बनने ही चाहिए। और अगर आपने कहीं से भी कोर्स लिया हो, आपने मेरे से पढ़ा हो या बाकी पॉलिटिकल साइंस टीचर से, तो सत्तर क्वेश्चन तो आप बना ही लेंगे, क्योंकि सबको पता है कहाँ से क्वेश्चन आता है और क्या पढ़ना रहता है, सब बता देंगे। ऐसा कोई बात नहीं है कि मैं बहुत बड़ा महारथी हूँ ऐसा कुछ, लेकिन हाँ, मैंने अभी रिसेंट पैटर्न पर क्वालिफाई किया है, अभी रिसेंट पैटर्न फॉलो कर रहा हूँ, सबसे कम प्राइसेस में मैं कोर्स आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो इसीलिए, और मेरा पढ़ाने का तरीका मे भी आपको पसंद है, मेरी चीज़ें आपको समझ में आती हों तो मे भी आप मेरे कोर्स को कंसिडर कर सकते हैं। तो पेपर टू तो आपको ऐसे करना है, ओके, क्योंकि खुद से आप एफर्ट नहीं कर पाएगा, खुद से क्या पढ़ना आपको पता ही नहीं चलेगा, तो कहीं ना कहीं से तो आपको एक मेंटर, एक गाइड का हेल्प लेना पड़ेगा। तो पेपर टू में आप कोशिश कीजिए कि पेपर टू को आप डेढ़ घंटे में कंप्लीट करें। अगर आप एक बिगनर हैं, पहली बार एग्जाम दे रहे हैं, you will not believe, मैंने पेपर टू को 45 मिनट में कंप्लीट किया, 45 मिनट में, सच बोल रहा हूँ, 45 मिनट में कंप्लीट किया। बाकी टाइम मैंने क्या किया, बाकी टाइम मैंने पेपर वन को दिया। रीजनिंग के आप चाहेंगे तो सब क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। पॉलिटिकल साइंस के बच्चे मैथ्स से डरते हैं, रीजनिंग से डरते हैं। अगर आप रीजनिंग और मैथ्स से डरेंगे, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप विश्वास मानिए आप नेट तो क्वालिफाई कर लेंगे, आपका जेआरएफ नहीं होने वाला है। आप दो बार दीजिए एग्जाम, तीन बार दीजिए, चार बार दीजिए, फर्क नहीं पड़ रहा है। आपको अगर जेआरएफ चाहिए, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, तो आपको रीजनिंग और मैथ तगड़ा करना ही पड़ेगा। और वो कहाँ से कीजिएगा, तो टॉपिक्स देख लीजिए कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं पेपर वन में, लिख दीजिए। जैसे coding decoding, coding decoding for SSC CGL, या एक बैंकर्स पॉइंट करके यूट्यूब चैनल है, वहां से मैं पढ़ा करता था। एक अंशुल सर नाम के टीचर हैं, वहां पे पढ़ाते हैं, बैंकिंग के लिए पढ़ाते हैं मेनली, बट उनका कंटेंट जो है मुझे समझ में आता था। जैसे एक सीरीज वाला जो क्वेश्चन होता है, तो सीरीज वाला क्वेश्चन मुझे समझ में ही नहीं आता था जब मैं सीरीज करने जाता था, लेकिन अंशुल सर ने इतना बेहतर तरीका बताया कि सीरीज वाला क्वेश्चन अब मैं गलत नहीं करता। तो इस बार भी जो सीरीज वाला क्वेश्चन आया था, मैंने उन्हीं के टेक्निक से, उन्हीं के टिप्स से सॉल्व किया था। तो अंशुल सर जो, जो सर हैं, जो बैंकर्स पॉइंट के, वो बहुत अच्छा रीजनिंग और मैथ्स पढ़ाते हैं। टॉपिक सर्च कीजिए, मान लीजिए मुझे एवरेज पढ़ना है तो एवरेज बाय बैंकर्स पॉइंट आप देख लीजिए, नोट्स बना लीजिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए।
तो पाँच मैथ्स, पाँच रीजनिंग, पाँच कॉम्प्रीहेंशन, पंद्रह नंबर हो गए, पाँच डेटा इंटरप्रिटेशन और पाँच सात तुक्का लग जाएगा। तो अगर आप सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन भी बना लेते हैं पचास में से, और इधर अगर आप बना लेते हैं सेवेंटी फाइव के आसपास में, तो आपके जेआरएफ के बहुत अच्छे चांसेस होंगे। तो फिर से मैं अगर टिप्स को जो, अगर समराइज करूं, पेपर वन में ठीक से सॉल्व करना है, पेपर वन को लीनिएंट होकर सॉल्व नहीं करना, डेटा इंटरप्रिटेशन में टाइम देना है, रीजनिंग और मैथ्स के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का कोशिश करना है, तुक्का नहीं लगाना है, कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन को बेहतर तरीके से करना है, ये बीस नंबर अपने पक्के कर लेने हैं। बाकी इन्वायरमेंट का जहां तक बात है या फिर कंप्यूटर का बात है, तो उसमें एक दो क्वेश्चन आपका सिमिलर आ जाता है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन आ जाता है, वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। इंडियन लॉजिक का भी क्वेश्चन कॉमन सेंस पर ज़्यादा बेस्ड होता है, तो वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। और पेपर टू में आपको इस तरह से प्रिपरेशन करना है कि आप सत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन बना कर ले जाएं। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो डेढ़ सौ में से एक सौ आठ सही करने का कोशिश करें, तब जेआरएफ मिलेगा आपको। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो कट ऑफ तो इतना नहीं जाता, मैं बढ़ा के दो तीन क्वेश्चन बोल रहा हूँ, ओके, कट ऑफ इतना भी नहीं जाता, एक सौ आठ क्वेश्चन भी नहीं जाता। कोई कोई महारथी लोग सॉल्व करते हैं, ओके, एक सौ आठ क्वेश्चन तक सॉल्व करते हैं। मेरे भी एक बार इस बार एक सौ आठ, एक सौ दस क्वेश्चन सही थे। तो आपको अगर आप ईडब्ल्यूएस और ओबीसी से हैं, दोनों का सेम ही कट ऑफ रहता है, एक सौ तीन के आसपास आप क्वेश्चन सॉल्व करें, डेढ़ सौ में से अगर सही हो गया आपको जेआरएफ मिल जाएगा। अगर आप एसटी और एससी कैटेगरी से हैं तो आप लगभग 95 टारगेट करके चलें, 95 के आसपास में क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा, 93 95 के क्वेश्चन में, तो आपको जेआरएफ मिल जाएगा। ये जेआरएफ की बात है। अगर मैं नेट के कट ऑफ की बात करूं तो नेट का कट ऑफ बहुत ज़्यादा ही कम जाता है। अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं तो जनरल कैटेगरी में नेट के लिए आप 92 क्वेश्चन मान के चलिए। अगर ओबीसी कैटेगरी की बात करूं तो ओबीसी कैटेगरी में बढ़ा बढ़ा के दो दो तीन तीन क्वेश्चन बोल रहा हूं, ओके, वरना 87 88 ही जनरल का कट ऑफ जाता है। अगर मैं ओबीसी और मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो आप लोग 87 के आसपास में क्वेश्चन सही करके आए। और अगर मैं एसटी और एससी की बात करूं तो वो लोग और भी नीचे, आप समझ लीजिए कि अगर आप आ, मैं बता ही देता हूं कितना करने पे आपका नेट हो जाएगा। अगर देखा जाए तो आप लगभग लगभग 78 से 80 क्वेश्चन सही कीजिए, आपका नेट निकल जाएगा अगर आप S T S C category से हैं। ये मैंने कट ऑफ बढ़ा बढ़ा कर बोला है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एग्जाम कॉम्पिटिटिव होते जा रहा है इसलिए। और आप चाहें तो मेरे कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। पंद्रह जून के दिन एग्जाम से आकर आपको पता चल जाएगा आपका होने वाला है कि नहीं होने वाला है। एक बार फिर बोलूँगा, इंसान ना ट्रैप में फंस जाता है, साइक्लिक ट्रैप में। इंसान सोचता है अच्छा इस बार मैं देकर आता हूँ नेट का एग्जाम, अगले बार कोर्स लूंगा। अब आप नेट का एग्जाम देकर आएंगे तो आप सोचेंगे अरे इस बार रिजल्ट आ दे, इस बार रिजल्ट आ जाने देते हैं, फिर नेट का कोर्स खरीदेंगे। अब जब आप रिजल्ट का वेट कीजिएगा नेट का कोर्स खरीदने के लिए तो टाइम तो आपका गया, अगला एग्जाम फिर से आपका पड़ जाएगा। तो आप फिर सोचेंगे कि अरे अब तो दो ही तीन महीना बचा, अब क्या ही कोर्स खरीदेंगे, अगला वाला में बैठ के देखते हैं। और इसी तरह से आप साइक्लिक ट्रैप में फंस जाइएगा। आपकी प्रिपरेशन ठीक नहीं है, कोई बात नहीं, एक्सपीरियंस के लिए आप जाइए, आप कोर्स खरीदिए अच्छे जगह से, आप मेरे से भी खरीद सकते हैं, बाकी भी जो आपको टीचर्स जो ठीक लगे आप कोर्स उनसे खरीद सकते हैं। मॉक टेस्ट लगाइए, मैं अपने कोर्स में डेली क्विज देता हूँ, आपको लगभग पच्चीस सौ से तीन हज़ार के बीच में क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए मिलेंगे। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। कोर्स का दाम फाइव थाउजेंड रुपीज़ है और कोई एडिशनल चार्जेस नहीं है। फाइव थाउजेंड रुपीज़ में लेक्चर वीडियोज़ आपको मिलेंगे, रिकॉर्डिंग मिलेगा, लाइव क्लासेस मिलेगा, डेली क्विजेस मिलेगा, थीम वाइज मॉक टेस्ट मिलेगा, फिर फुल फ्लेजेड मॉक्स मिलेगा। तो ये सब सभी चीज़ें आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा और ये सबसे मिनिमम प्राइस है मैं कहूँगा। यही बात है। ऑल द बेस्ट आप सबको, अच्छे से जाकर पेपर दीजिए, कुछ नहीं तो अनुभव जरूर होगा, आपको समझ में आएगा कैसे टाइम टैकल करना है, सारी चीज़ें आपको बहुत सही से समझ में आएंगी। और ऑल द बेस्ट सबको। अब जो होगा आपने जैसा प्रिपरेशन किया वो तो कल एग्जाम में पता चल ही जाएगा। मिलते हैं फिर, बहुत बहुत धन्यवाद सबका।